चलो देखते हैं क्वेश्चन। एक ना हम क्वेश्चन ट्राई करते हैं, और ये क्वेश्चन सिर्फ फॉर्मेट को समझने का है, और क्वेश्चन कैसे कैसे करना है वो भी देखेंगे। मैंने साइड में छोटा क्वेश्चन है, विजुअल कम होगा। आपको हमेशा रजिस्टर का जो फॉर्मेट ओपन करना है ना, जैसे लाइक ये रजिस्टर है, ठीक है, आपको एक पेज इधर पूरा का पूरा यूज करना है प्रॉफिट एंड लॉस, और ये पूरा का पूरा पेज करना है आपको बैलेंस शीट के लिए। हमेशा ये फॉर्मेट फॉलो करके चलना ताकि आपको ना पेज बार बार ना पलटना पड़े, ठीक है। और बनाने का तरीका दोनों एक साथ, कभी भी ऐसा मत करना कि पहले ट्रेडिंग बनाएंगे फिर पी एंड एल बनाएंगे फिर बैलेंस शीट। जैसे मैं कर रहा हूं बिल्कुल सेम एज इट इज करना, आपका आंसर तभी जल्दी से जल्दी मैच होगा, ठीक है। तो सबसे पहले एक एक पॉइंट से स्टार्ट करते जाते हैं और हम इसको लिखते जाते हैं। पहला पॉइंट है हमारा कैपिटल अकाउंट, और कैपिटल अकाउंट है हमारे पास एक लाख एक हजार पाँच सौ। आपके बुक का ही क्वेश्चन नंबर टू है ये, तो एक लाख एक हजार पाँच सौ। तो सबसे पहले कैपिटल है, तो कैपिटल कहाँ आ जाएगा, इस साइड, एक लाख एक हजार पाँच सौ। कैपिटल हमेशा ना अंदर के साइड रखना, इसका क्या लॉजिक है, क्योंकि इसके अंदर प्रॉफिट या लॉस एड लेस होगा ही होगा, ठीक है। तो आपने रखा एक लाख एक हजार पाँच सौ। दूसरा क्या है आपका, कैश इन हैंड, तो एसेट्स होता है तो आप लिख दो कैश इन हैंड। अभी विदाउट एडजस्टमेंट कर रहे हैं हम, कैश लिख देता हूं, जगह नहीं है तो सिर्फ कैश सिक्स फोर सेवन जीरो, ठीक है। इसके बाद है कैश एट बैंक सत्रह एक सौ नब्बे, तो बैंक लिख देता हूं मैं यहाँ पे, और सिंपल सी बात है सत्रह एक सौ नब्बे। अब आप नोटिस करो, मुझे ये नहीं मतलब कि कौन सा अकाउंट बन रहा है, मैं डेटा सीधा ही सीधा उठाऊंगा। फिर आपका आ गया ओपनिंग स्टॉक चालीस हजार रुपए, तो ओपनिंग स्टॉक सबसे टॉप पे लिखना है, टू शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं थोड़ा स्टॉक, इस पे कोई एडजस्टमेंट नहीं होता जनरली, कभी-कभी होगा, हम आगे देखेंगे। चालीस हजार। ये क्वेश्चन सिर्फ फॉर्मेट कैसे फिल करना है ये सिखाएगा आपको। फर्नीचर अकाउंट एसेट्स है, दैट इज यहां आ जाएगा फर्नीचर छह हजार एसेट्स में छह हजार छह सौ। अब इसके बाद क्या है, सन्ड्री डेटर। अब डेटर के अंदर ना काफी सारे नाम लिखे हुए हैं, जैसे आपका ये नाम है अलग अलग, तो ये तीनों ही डेटर है, ठीक है। इसके बाद बिल्स पेबल स्टार्ट हो गया। तो सन्ड्री डेटर की बात करें तो आपको जो दे रखा है ना ये ये टोटल डेटर के आगे क्या है, अठारह हजार पांच सौ, ठीक है। यहाँ पे एक अमाउंट शायद मिसिंग है, सौ रुपए नहीं है। आप छोड़िए डेटर का नाम, एक डेटर ना आपका मिसिंग है अमाउंट यहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं, वो टाइपिंग एरर होगा, बट इतना पता है अठारह हजार पाँच सौ रुपए का नहीं, दोनों तो नहीं हो सकता। एक मिनट एक मिनट, ये पता ही क्या है, इसका डेटर का अमाउंट ये है, ये समझो, थोड़ा डार्क कलर ले लेते हैं। ये डेटर ये है, थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है, ये डेटर ये है और ये डेटर ये है, ठीक है। तो आपका डेटर है तो आपको ऐसा नहीं है कि अलग अलग लिखना है, आप इन सभी को जोड़ करके भी डेटर लिख सकते हो, आपको नाम दिखाने की जरूरत नहीं है। इन सभी को उधार माल बेचा गया था, क्योंकि ये हेडिंग है और इसके नीचे ये नाम है, तो ये तीन डेटर थे। तो अठारह हजार पाँच सौ, चार हजार और चौंतीस सौ, पच्चीस हजार नौ सौ, तो ये पच्चीस हजार नौ सौ लिख लिया, ठीक है। अब देखते हैं बिल्स पेबल अकाउंट, ये है तेरह हजार, ये अमाउंट थोड़ा शिफ्ट हो गया, ये तेरह हजार है। तो बिल्स पेबल लाइबिलिटी है, इस साइड में लिख लेंगे लाइबिलिटी तेरह हजार। उसके बाद एडवर्टीजमेंट अकाउंट, खर्चा होता है, तो पी एंड एल के लिए हमेशा दस लाइन, आठ से दस लाइन छोड़ना आप ट्रेडिंग के लिए, उससे ज्यादा होता ही नहीं है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ एडवर्टीजमेंट, कितने रुपए हैं, तेरह हजार। इसके बाद एडवर्टीजमेंट के बाद पाँच सौ, पाँच सौ। इसके बाद आगे देखा जाए तो है ट्रेड एक्सपेंस, दैट इज हंड्रेड। अब ट्रेड एक्सपेंस ना कई बार सोचने को लगता है ट्रेडिंग का पार्ट है, लेकिन कई बार वो ट्रेडिंग में भी ले लेते हैं, कई बार पी एंड एल। हम हमेशा ट्रेड एक्सपेंस को पी एंड एल में लेंगे। ट्रेड एक्सपेंस कितने रुपए हैं, सौ रुपए, ठीक है। ट्रेड एक्सपेंस के बाद आप देखोगे, ट्रेड एक्सपेंस के बाद आपका आ जाता है सैलरी एंड वेजेस अकाउंट। अब मुद्दे की बात है, कई बार सैलरी और वेजेस होगा और कई बार वेजेस और सैलरी होगा, तो जो पहले वर्ड होता है उससे कनेक्ट करते हैं। अगर वेजेस और सैलरी होता तो वेजेस फैक्ट्री का पार्ट है तो ट्रेडिंग में चला जाता, सैलरी एंड वेजेस है तो सैलरी को देखेंगे पहले प्रायोरिटी, तो ऑफिस का है तो यहाँ आ जाएगा सैलरी एंड वेजेस। अमाउंट क्या है, दो हजार। चलिए अब इसके बाद office store account, store assets होता है, स्पेयर पार्ट्स वगैरह होते हैं, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ स्टोर, कितने रुपए हैं, मैं अंदर लिख लेता हूँ, एक इस पे एडजस्टमेंट है नीचे मैंने देखा हुआ है तो अंदर लिख लिया। स्टोर क्या होता है बेसिकली, जो गोडाउन में जैसे कि होता है ना कुछ सामान वगैरह रखा होता है तो उसे स्टोर के अंदर काउंट कर लेते हैं। आगे कहता है ट्रेवलिंग चार्ज पचास रुपए है तो एक्सपेंस है, दैट इज ट्रेवलिंग चार्ज।
पचास रुपए। इसके बाद क्या कहता है आपको, टेलीफोन चार्ज ढाई सौ रुपए, तो ये भी खर्चा इधर आएगा। इसके बाद क्या है, रेंट भी खर्चा है। अब देखो कई बार ना ऐसा नहीं बताता, क्योंकि रेंट देखो दे भी सकते हैं ले भी सकते हैं, तो अगर रेंट बोला जाए ना तो हमेशा मानना है आपको कि हमने दिया होगा, लिया नहीं होगा। ये पंद्रह सौ है रेंट, डेढ़ सौ है स्टेशनरी, है ना, ये पंद्रह सौ है ना। और इसके बाद है स्टेशनरी, कितने का, एक सौ पचास। आगे चलते हैं, क्या है स्टेशनरी के बाद डिस्काउंट अलाउड, कितने, एक सौ सत्तर रुपए, तो यहाँ पे आ जाएगा डिस्काउंट अलाउड वन सेवेंटी, है ना। डिस्काउंट अलाउड के बाद देखा जाए तो डिस्काउंट रिसीव है, तो बाय साइड में आएगा डिस्काउंट रिसीव, थोड़ा ऊपर गैप छोड़ के लिखना नीचे, क्योंकि यहाँ पे जीपी आएगा। बाय डिस्काउंट रिसीव कितने रुपए, तीन सौ बीस, है ना, थ्री टू जीरो। आगे देखा जाए डिस्काउंट के बाद बेड डेट्स, बेड डेट्स आपका होता है खर्चा, तो इधर आ जाएगा, नहीं डेटर में नहीं, एक्सपेंस होता है। अभी एडजस्टमेंट करेंगे तो पता चलेगा कहाँ कहाँ जाएगा ये, ठीक है ना। अभी तो सिंपल सी बात है, तीन हजार ये यहीं पे रहेगा और कहीं नहीं जाना, कोई एडजस्टमेंट नहीं है अभी इस पे, और ना ही अभी। अब ट्रेड क्रेडिटर के बारे में बताता है भैया, तीन क्रेडिटर है, एक दो और तीन, तीनों नाम है, टोनी भी नाम है, रैतम भी नाम है, मॉडर्न भी नाम है, जो भी है इन सभी को जोड़ लेते हैं, सोलह हजार, अट्ठाईस हजार और चार हजार। और एक और है सेल्स अकाउंट, ये तो सेल्स है ना, एक ये भी है डिलाइट शेफ एंड कंपनी। तो कई बार आपको जब नाम दिखेगा ना यहाँ पे, जैसे कि यहाँ नाम दिख रहा है, मान लो ये ट्रेड क्रेडिटर वर्ड नहीं देता, हटा देता, हाइड कर देता, आपको टोनी लिमिटेड दे रहा है, तो अब क्या मानोगे भाई टोनी लिमिटेड क्या है, क्योंकि किसी का नाम तो ये जस्टिफाई नहीं करता ना कि ये खर्चा है इनकम है। तो आपको चेक करना है भैया क्रेडिट में अगर दे रखा हो तो लाइबिलिटी होगा यानी क्रेडिटर होगा, और डेबिट में नाम आ रहा हो तो वो क्या होगा, हमेशा एसेट्स यानी डेटर होगा। समझ में आई बात आपको? तो ये नहीं भी देता तो मेरे पास जो है मैं जोड़ लेता हूँ सोलह हजार, अट्ठाईस हजार और अट्ठाईस हजार के बाद और क्या दे रखा है हमारा सोलह सौ, अड़तीस नौ सौ तो कुछ और ही है ना, सोलह सौ, तो पैंतालीस हजार छह सौ, तो यहाँ क्रेडिटर मैंने लिख दिया पैंतालीस हजार छह सौ। जानकारी के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्या क्या है, सोलह हजार प्लस सोलह हजार के प्लस बाद प्लस कितने हो गए, अट्ठाईस हजार प्लस चार हजार और प्लस था हमारा, ठीक है, ये इसका टोटल लिख दिया, ये पैंतालीस हजार छह सौ है। क्लियर। अब आज आगे आ जाते हैं, परचेज दे रखा है इक्यानवे नौ सौ चालीस, तो सबसे टॉप पे यहाँ लिखेंगे परचेज और अंदर लिखना है इक्यानवे नौ सौ चालीस, ninety one thousand nine forty, ठीक है। इसके बाद अगर देखा जाए आगे, परचेज के बाद सेल्स नहीं लिया ना, बीच में रह गया ना सेल्स हमारा शायद, हाँ ये रहा सेल्स अकाउंट रह गया अड़तीस नौ सौ, शायद ये मुझे लग रहा है अमाउंट कम तो नहीं है। बाय सेल्स फोर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड, अड़तीस छः सौ, एक मिनट इसका लिख लेते हैं। सेल्स क्या है हमारा थर्टी एट नाइन हंड्रेड, मुझे लगता है ये कम अमाउंट है, एरर हो सकता है यहाँ पे। सोलह हजार, अट्ठाईस सौ, चार हजार, अच्छा forty nine six hundred, forty nine. अब और एक चीज और ध्यान रखना, आपको कैलकुलेटर अलाउड है एग्जाम में, अब पहले जैसे नहीं होता था ट्वेल्थ तक, अब आपको एग्जाम में अलाउड। और सिंपल कैलकुलेटर दो तीन तरीके के आते हैं। जो ये कैलकुलेटर है ना, नॉर्मल मार्केट में लोकल लेते हो तो सौ रुपये का मिल जाता है, सत्तर रुपये का भी मिल जाता है। और आप कंपनी का लेते हो, जैसे आप ऑर्पेट वगैरह का लेते हो जो कि चलेगा आपका तीन साल चल जाएगा, तो वो आपको ढाई तीन सौ रुपये का आएगा। कैलकुलेटर आपका अलाउड है, तो जितनी भी कैलकुलेशन करना, क्योंकि आपको कैलकुलेटर चलाना भी आना चाहिए, तो हैबिट डालना कि आप कैलकुलेशन कैलकुलेटर पे कर सकते हो, ठीक है ना। मोबाइल का यूज मत करना। अब आगे आते हैं सर, सेल्स भी ले लिया, परचेज रिटर्न अकाउंट। अब सेल्स रिटर्न है तो सेल्स रिटर्न यहाँ से माइनस हो जाएगा, माइनस सेल्स रिटर्न कितने रुपए है हमारा दो हजार, तो इधर लिख लेते हैं दो हजार और ऊपर वाले को अमाउंट को शिफ्ट अंदर कर देते हैं, अड़तीस नौ सौ अंदर लिख देते हैं, ठीक है। थोड़ा दिख नहीं रहा होगा, अड़तीस नौ सौ लिखा है। इसके बाद और देखते हैं क्या है। इसके बाद परचेज रिटर्न दे रहा है आपको बत्तीस सौ रुपए, तो माइनस कर दो यहाँ पे परचेज रिटर्न थर्टी टू हंड्रेड, लाइन डाल दिया। इसके बाद क्या दे रखा है, post dated cheque. Sir post dated cheque क्या होता है ये समझ लेते हैं हम, ठीक है ना। पोस्ट डेटेड चेक क्या होता है ध्यान से देखो। जैसे मान लो ये हमारे पास, या मान लेते हैं एक दुकानदार है और उस दुकानदार का नाम मिस्टर राम है, ठीक है, और इसने सामान बेच दिया सपोज मोहन को, सामान किसको बेच दिया? मोहन को बेचा। मोहन को कितने का सामान बेचा? सपोज करो पाँच हजार का सामान बेचा। अब मोहन से इसने पूछा कि भैया जो मुझे पेमेंट कब तक दोगे, क्योंकि जब कभी भी कोई सामान उधार बेचेगा ना तो ऑलवेज क्या कंसिडर करेगा, भैया मेरे पैसे कब दोगे ये तो बताओ, सामान देने से टाइम पे बोलेगा। अब मोहन ने बोला कि भैया मैं पेमेंट जो है ना आपको दे दूँगा, कब दे दूँगा मैं? इसने बोला मैं बीस तारीख को दे दूँगा। अब राम ने कहा कि भैया बीस तारीख को तो आप पेमेंट दोगे, ठीक है, और मोहन कहता है बीस तारीख को दे दूँगा। उसके थोड़ी देर बाद मोहन ने कहा यार बीस तारीख को तो मैं यहाँ पे हूँ ही नहीं, मैं पच्चीस, बीस से पच्चीस तो बाहर हूँ, तो मैं पच्चीस को दूँगा। राम ने कहा नहीं भैया आपको लास्ट तो कब तक देना पड़ेगा, बीस तारीख तक तो पैसा देना ही पड़ेगा किसी भी हाल में। किसने कहा? मोहन ने। कब तक पेमेंट देना पड़ेगा? बीस तारीख तक। और ये बीस से लेके पच्चीस तक मान लेते हैं कहीं घूमने के लिए गया हुआ है। तो अब मोहन ने बोला कि एक काम करता हूं, आपको बीस को ही पैसे मिलेंगे, मैं एक चेक दे देता हूं आपको आज। और आज क्या तारीख है, जिस दिन डील हो रहा है वो एक तारीख है मान लो। आज ही मैं आपको चेक दे देता हूं, इसके ऊपर एक आठ लिख देता हूं मैं, और आपके पाँच हजार रुपए लिख दिए, और इस पे एक आठ नहीं, तारीख मैं बीस आठ डालूँगा इस पे, और ये दे कब मैं रहा हूँ एक आठ को, तो आपके पास आज के दिन ही चेक आ गया। लेकिन इसके पैसे जब बैंक में लेने जाओगे ना कि बैंक में पैसे दे दो, तो बैंकर बोलेगा एक तारीख को भैया इस पे तो डेट बीस तारीख को डला हुआ है, अब कब आना पैसे निकालने के लिए मेरे पास? बीस तारीख को। अगर मैं दस तारीख को भी जाऊँगा तो बैंकर मुझे इसका पैसा नहीं देगा। लेकिन ये चेक किसके पास पड़ा हुआ है? मेरे पास। तो ऐसा चेक जिसके ऊपर डेट कभी आगे की डली हुई है लेकिन है मेरे पास वो चेक, ऐसे चेक को बोलते हैं पोस्ट डेटेड चेक। तो ये भी मेरा एसेट्स ही है, आज नहीं तो कल मुझे मिलेगा पैसा, तो इसलिए पोस्ट डेटेड चेक जो दे रखा है वो भी क्या होगा, एसेट्स होगा, that is post dated cheque. Question में दे रखा है पोस्ट डेटेड चेक आपका कितने का, पाँच हजार का। इसके बाद आगे देखें तो ड्राइंग दे रखा है पच्चीस सौ रुपए का, तो ड्राइंग हमेशा याद रखना लेस होगा कैपिटल से, पच्चीस सौ। अब नीचे ना जब कभी ये सारी जो जितनी जानकारी है ना दैट इज आपका, इसे बोलते हैं ट्रायल बैलेंस। ये क्या गिवन है आपको, ट्रायल बैलेंस गिवन है आपको ना। final account हमेशा ना ट्रायल बैलेंस की मदद से बनाना पड़ेगा। ये गिवन है आपको ट्रायल बैलेंस, ठीक है। अब ट्रायल बैलेंस जब बंद हो जाता है ना, जैसे देखो यहाँ पे टोटल करके इन्होंने बंद कर दिया ट्रायल बैलेंस, करेक्ट। जब ट्रायल बैलेंस हमारा बंद हो जाता है ना, तो ऐसे सिचुएशन में उसके नीचे जितनी जानकारी होता है उसे क्या बोलते हैं हम, adjustment, that is called adjustment. इस एडजस्टमेंट की हमेशा final account में दो एंट्री की जाती है। अभी तो एक बेसिक्स है, अभी मैंने एडजस्टमेंट कराया नहीं तो मैं बता देता हूँ। स्टॉक जो होता है ना वो दो जगह जाएगा, एक जाएगा trading account में बाय क्लोजिंग स्टॉक, और दैट इज आपको गिवन है कितने रुपए, एक लाख रुपए। और दूसरा पता है कहाँ जाएगा, एसेट्स में चला जाता है क्लोजिंग स्टॉक क्योंकि आगे मैं क्वेश्चंस नहीं कराऊंगा, आगे पहले मैं कुछ आठ से दस एडजस्टमेंट कराऊंगा, उसके बाद हम क्वेश्चंस पे आएंगे, ठीक है। अगला कहता है कि ऑफिस स्टोर अब पाँच सौ का रह गया है, इसका मतलब है पाँच सौ, तो एसेट्स था पहले कितने का था, अब ये कह रहा है पाँच सौ का रह गया है, तो इसका मतलब इसके ऊपर डेप्रीशिएशन कितना लग गया है, छह सात सौ का। डेप्रीशिएशन कितना लग गया हमारा, सात सौ का, तभी तो रहा होगा मेरे पास कितने का। अब सात सौ का जो डेप्रीशिएशन है वो पी एंड एल में आ जाएगा, किस नाम से सर, डेप्रीशिएशन के नाम से, और कितने रुपए, पाँच सौ। समझ में आई बात आपको? तो ये एडजस्टमेंट की दो एंट्री, कैसे दो एंट्री, देखो यहाँ पे भी मैंने करा एक क्रेडिट और एक डेबिट कर दिया, और इसकी भी देखो एक यहाँ पे मैंने करा और एक दूसरे जगह भी ले गया मैं, पाँच सौ नहीं सात सौ आएगा डेप्रीशिएशन जो लगा है वो सात सौ, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा एडजस्टमेंट। अभी हम ऐसे एडजस्टमेंट ना खूब सारे देखेंगे। मैं एक बार क्वेश्चन को चेक कर लूं, मुझे क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है कि गलत ना हो ये। पाँच सौ, तेरह हजार, तीन सौ बीस, सोलह हजार, अट्ठाईस हजार, चार हजार, ठीक है, क्वेश्चन में कोई गड़बड़ी नहीं, ठीक है। अब आ जाते हैं, क्वेश्चन का कोई जरूरत नहीं है, हम सीधा टोटलिंग पे फोकस कर लेते हैं, है ना। अब टोटल करना भी आना चाहिए, किस किस को पहले प्रायोरिटी पे करोगे। क्वेश्चन बीस नंबर का आएगा आपका, देखो ये बीस नंबर का, तो आपको जो एग्जामिनर कॉलेज के अंदर तभी मार्क्स देगा क्योंकि ट्वेंटी मार्क्स जानते हो बहुत बड़ा नंबर है एक, तो आपको सारी चीजें देखेगा वो, फॉर्मेट देखेगा, डेबिट देखेगा, क्रेडिट देखेगा, सब चीज चेक करेगा उसके अंदर वो। तो सबसे पहले हम इसको टोटल कर लेते हैं, तो अड़तीस हजार नौ सौ माइनस में दो हजार, दैट इज छत्तीस नौ सौ। अब एक लाख इधर का टोटल है तो एक छत्तीस नौ सौ, और इधर का टोटल ज्यादा किस साइड का हो रहा है, मेरे हिसाब से ज्यादा नौ चार तेरह, इधर का ही ज्यादा हो रहा है ना, हाँ एक छत्तीस नौ सौ, और यहाँ पे आ गया nine one nine four zero minus में बत्तीस सौ, ये आ गया eighty eight seven four zero. अब एक छत्तीस नौ सौ इधर भी लिख देंगे जैसे आपको अकाउंटिंग का बैलेंस करते हैं, और यहाँ पे आएगा ग्रॉस प्रॉफिट माइनस में एक छत्तीस नौ सौ माइनस में चालीस हजार, अट्ठासी सात सौ चालीस, इक्यासी साठ, ठीक है, बाय जीपी चलिए अब इसका भी टोटल करेंगे ऐसे ही, है ना। अब इक्यासी छह सौ, अब यहाँ पे हो सकता है नेट लॉस आ जाए क्योंकि दो हजार, पंद्रह सौ, तीन हजार, दो, तीन हजार, तीन, छह हजार तो यही हो गए, नहीं प्रॉफिट ही आएगा, प्लस तीन सौ बीस, ये आ गया एट फोर एट जीरो, ठीक है, कितने आ गए एट फोर एट जीरो। यहाँ पे क्या निकलेगा टू साइड में, अब देखो मैंने टू नहीं लगाया तो कॉलेज के अंदर ना ऐसा नहीं है कि टू लगाना है आपको, टू और बाय आपकी मर्जी है, लगाना चाहते हो लगाओ, नहीं लगाना चाहते मत लगाओ। वो ग्यारहवीं तक होता है आपका, बारहवीं तक भैया इधर टू इधर बाय, तो कई जगह पे मैंने लगा दिया है, तो आप लगा देना, सिमेट्रिक फॉलो कर लेना, ठीक है। माइनस में पाँच सौ, माइनस में सौ, माइनस दो हजार सिक्सटी, बस साठ रुपए का प्रॉफिट आया। अब ये साठ रुपए कहाँ चला जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब ये दोनों साइड आपका हमेशा इक्वल आना चाहिए, मैं इसको नीचे कर देता हूँ, ये दोनों साइड आपका क्या होना चाहिए, इक्वल। तो पहले हम इसको देख लेते हैं, साठ रुपए प्लस एक लाख एक पंद्रह सौ माइनस में पच्चीस सौ, ये आ गया निन्यानवे जीरो सिक्स जीरो प्लस तेरह हजार प्लस उनचास छः सौ, ये आ गया एक इकसठ, एक इकसठ छः सौ साठ, six four seven zero, one nine zero, छियासठ सौ, पच्चीस नौ सौ, पाँच सौ, पाँच हजार, एक लाख, एक इकसठ। अब ये जो क्वेश्चन किया है हमने वो कौन सा किया है, विदाउट एडजस्टमेंट। अब इसके अंदर एडजस्टमेंट एड ऑन होंगे, टोटल हमारे ख्याल बीस से बाईस एडजस्टमेंट होते हैं टोटल, जो कि हम एक एक करके सीखेंगे इसके अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर आपका सारा एडजस्टमेंट होगा। जो आप नई बुक लोगे चाहे टेन ईयर लोगे, ऑलरेडी उसके अंदर मेरे नोट्स ना इनकॉर्पोरेटेड होते हैं। चाहे आप टेन ईयर जैसे खरीदोगे बाद में, क्योंकि टेन ईयर लेना है तो उसके टेन ईयर के अंदर जितने भी कंटेंट होते हैं वो सारे मेरे ही जाते हैं यहाँ से। तो उसके अंदर ऑलरेडी जो चार्ट होते हैं ना, वो चार्ट आपको उसके अंदर मिल जाता है, जो मैं बनाता हूँ यहाँ पे, वो ऑलरेडी मिल जाएगा आपको उसके अंदर, ठीक है। बाद बाकी मैं पूरे क्लास के अंदर तो आपको पूरा प्रॉपर करवाऊंगा ही कि भैया इसके ये एंट्री एंट्री हो गई। जैसे कि हमने ग्यारहवीं क्लास में अगर जिसने पढ़ा है तो करा था कि दो पार्ट होते हैं क्लोजिंग स्टॉक ट्रेडिंग में, पी एंड एल में, तो इसलिए उस टाइम पे बोला जाता है भाई ग्यारहवीं का रजिस्टर संभाल के रखना, बारहवीं के रजिस्टर को संभाल के रखना, ग्यारहवीं की बुक को रजिस्टर, क्योंकि ना ये चीजें ना आपको आगे काम आएगी। अभी बारहवीं वाली बुक जो कंपनी वाली है ना वो बहुत काम आने वाली है सेकेंड सेमेस्टर में। हाँ, तो वो सौ नंबर का पेपर बनेगा उस शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में से, तो उसके अंदर पूरा एडवांस आएगा, तो वो आगे काम आएगा। तो ये था हमारा एक क्वेश्चन, जनरल एक हिंट था। अब मैं अगली, जैसे कि आगे जो हम करेंगे वो एडजस्टमेंट करेंगे, तो एक बार फटाफट इसको नोट कर लो। मैं क्वेश्चन आंसर नोट करना, क्वेश्चन नोट करने की जरूरत नहीं है।